तो राम चैट्रमानच जो लिखा गया था आपको याद होगा, कि एक महजिद में लिखा गया था, इतिहास उठा के दिछिएगा, उस वक्त हमारा हिंदूत्य खतरे में नहीं था, मोग्ल समराज जब इतना दिन राज किया, तो उस दिन हमारा हिंदुत थे खते में नहीं था हिंदुत तुराद एक दुसरे को लडाने के फिर में आप परे हुए है हिंदुत तुराद एक दुसरे को लडाने के फिर में आप परे हुए है कि कब तक चलेगा इसा एक समय जब आया था ता आप याद किजिए राम मंदिर राम मंदिर के लोग चर्चा करता है तो राम चैतर मानच जो लिखा गया था आपको याद होगा कि एक महजिद में लिखा गया था इतिहास उठा के देखिएगा उस वक्त हमारा हिंदुत्य खत्रे में नहीं था मोद समराज जब इतना दिन राज किया तो उस दिन हमारा हिंदुत्य खत्रे में नहीं था जब पूरे हिंदुस्तान में नहीं और और कंट्री में जब मुसल्मान की 11 साल की बेटी भागवत कथा कि जब अपने आप में सिल्ड जित्ती है तोपर आती है उस बग कहां थे लोग देखने वाले उस बग कोई कहने वाले नहीं थे कि मुस्लिम की लड़की आज भागवत कता का जो एक दुसरे के बीच में परचार किया और उसको अपने आप में जो गरन किया है उससे भी बड़ा लोग है उससे भी तो लोग को सीख लेना चाहिए जब हमारा देश खतरे में था हिंदुत तुराद एक दुसरे को लड़ाने के फिर में आप परे हुए है कि कब तक चलेगा इसा एक समय जब आया था तापियात किजिए राम मंदिर राम मंदिर के लोग चर्चा करता है तो राम चैतर मानच जो लिखा गया था आपको याद होगा एक महजिद में लिखा गया था इतिहास उठा के देखिएगा उस वक्त हमारा हिंदुत तो खतरे में नहीं था मोद समराज जब इतना दिन राज किया तो उस दिन हमारा हिंदुत तो खतरे में नहीं था जब पूरे हिंदुस्तान में नहीं और और कंट्री में जब मुसल्मान की 11 साल की बेटी भागवत का था कि जब अपने आप में सिल्ड जितती है तो पर आती है उस बग कहां थे लोग देखने वाले उस बग कोई कहने वाले नहीं थे कि मुसलिम की लड़की आज भागवत कता का जो एक दुसरे के बीच में परचार किया और उसको अपने आप में जो गरन किया है उससे भी बड़ा लोग है उससे भी तो लोग को सीख लेना चाहिए जब हमारा देश खतरे में था हिंदुत तुराद एक दुसरे को लड़ाने के फिर में आप परे हुए है कि कब तक चलेगा इसा एक समय जब आया था ता आप याद किजिए राम मंदिर राम मंदिर के लोग चर्चा करता है तो राम चैत्र मानच जो लिखा गया था आपको याद होगा कि एक महजित में लिखा गया था इतिहास उठा के देखिएगा उस वक्त हमारा हिंदुत खतरे में नहीं था मुगत समराज जब इतना दिन राज किया तो उस दिन हमारा हिंदुत खतरे में नहीं था अपने आप में शिल्ड जित्ती है तोपर आती है उस बग कहां थे लोग देखने वाले उस बग कोई कहने वाले नहीं थे कि मुस्लिम की लड़की आज भागवत कथा का जो एक दुसरे के बीच में परचार किया और उसको अपने आप में जो गरन किया है उससे भी बड़ा लोग है उससे भी तो लोग को सीख लेना चाहिए जब हमारा देश खतरे में था